हेलो दोस्तों आप सबका अपने इस चैनल पर एक बार फिर स्वागत है आज हम बात करने वाले हैं दाल चीनी के कुछ गुणों के बारे में लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजी और बेल आइकन को प्रेस करना बिलकुल न सिनेमन भी है और इसका वेग्यानिक नाम सीने मोमम है दाल चीनी एक मसाले की रूप में उप्योग होती है यह बात हम सब जानते हैं और हम सब यह भी जानते हैं यह खाना का स्वाद भी बढ़ाती है दाल चीनी के पेड की छाल दवा की रूप में उप्योग होती है दाल च करक्ति सरकरा की स्थर को कम करने में मदद करती है और टाइप 2 डायबिती इस ग्रशित व्यक्तियों के लिए भी उपयोगी हैं है यह प्री ड्यायबितिक व्यक्तियों में टाइप 2 डाइबिटीज की रोक थाम के लिए इस्तिमाल की जाती है प्री डाइबिटीक का मतलब रक्त सरकरा का इस्तर सामान से अधिक है लेकिन डाइबिटीज की इस्तिती से जरा कम है तो ये प्री डाइबिटीक इस्तिती कहलाती है मतलब रक्त सरकरा नॉर्मल भी नहीं है और डाइबिटिक भी नहीं है मतलब रक्त सरकरा बीच पर है तो ये प्रीडाइबिटिक इस्तिती कहलाती है दाल चीनी पाचन की सभी प्रकार की समस्याओं से चुटकारा पाने में मदद करती है यह पेट की मसल्स की एठन को कम करती है और अपच, इरिटेवल, बॉबल सिंड्रोम और गैस जैसी समस्याओं को दूर करने में मदद करती है दाल चीनी लीवर की कारिशमता भी बढ़ाती है लीवर की कारिशमता भी बढ़ने से सरीर से विसेले पधारतों को बाहर निकालने में मदद होती है और रक्त सुद्ध करने में भी मदद होती है तो साथ यह हमने यह जाना दाल चीनी के कुछ गुणों के बारे में